Namaskar doston, हमारे video में आप लोगों का स्वागत है। आज हम जो T L M बनाने जा रहे हैं वो शादी के कार्ड से बनेगा, जिसमें सिर्फ शादी का कार्ड ही लगेगा। ये हमने दो रंग के शादी के कार्ड लिए हैं। ये हमने जो चिपकाया ये ताकि मजबूत हो जाए, इसलिए इसको हमने डबल कर दिया है। ये फिर दूसरे रंग का लेंगे, आपके पास लाल ना हो तो कोई दूसरे कलर का हो उससे भी आप बना सकते हैं। कार्ड लिए, इसके बाद इस तरीके से हमको बना लेना है उसमें। फिर कैंची से आराम से उसको काट लेना है। थोड़ा ये मोटा होता है कार्ड तो थोड़ा टाइट कटता है। कटने के बाद ऐसे दिखेगा। अब इसको हम ग्लू से चिपका देंगे दूसरे कार्ड में, तो अच्छे से चिपका लेंगे। फिर ये ज़रूरी नहीं है हमने हरे कलर का लिया है, आपके पास कोई दूसरा कलर होगा उसको भी ले सकते हैं। और पत्ती के आकार में काट लेना है। ये हमने डबल कर दिया है ताकि एक साथ दो दो पत्तियां कटें। काटने के बाद अब ग्लू लगा के इसको इस प्रकार चिपका देना है। आपको जितनी आवश्यकता हो उतनी पत्तियां इसमें चिपका सकते हैं। और ज़रूरी नहीं आप इसमें पत्ती ही बनाइए, आप गोला भी बना सकते हैं। गोला गोला करके उसको चिपका दीजिए। इसके बाद कार्ड के चारों तरफ लाइन खींच देंगे, आउटलाइन कर देंगे, उससे थोड़ा अच्छा दिखने लगता है। और ये आसानी से आउटलाइन, ये लाइन खींचने के लिए बढ़िया रहता है और कोई डिज़ाइन बनाएंगे टाइम लगेगा। और ये T L M जो होता है बहुत आसानी से और बहुत ही कम समय में बन जाता है। ये अब हम फूल से इन पत्तियों को मिला देंगे। बीच में पीले रंग का, पीले रंग के कार्ड से काट के गोला बनाया, उसको चिपका दिया है। और इसमें हमने न लिखा है। जैसे नया और जय हुआ तो जन हो गया, धुन हो गया, कौन, धान, और ये हो गया मन, और ये हो गया दिन, फिर बिन। तो ये T L M बन गया। शब्द बनाओ। ये T L M आपको कैसा लगा लाइक करिएगा, सब्सक्राइब।